इस वीडियो में निक्षय मोबाइल ऐप में DBT विवरण देखने, ऐड करने के चरणों को शामिल किया गया है। सबसे पहले आपको निक्षय मोबाइल ऐप खोलना होगा। क्रेडेंशियल्स दर्ज करें। आपको होम स्क्रीन पर निर्देशित किया जाएगा। सर्च पेशेंट पर क्लिक करें। ऐप निक्षय डेटाबेस को नाम, पुरानी निक्षय आईडी या रोगी आईडी के आधार पर खोज सकता है। पेशेंट आईडी दर्ज करें। सर्च पर क्लिक करें। ये हमें डम्बलडोर नाम के एक रोगी के विवरण पेज पर ले जाता है। स्क्रीन को नीचे की ओर स्क्रॉल करें। कई विकल्प दिखाई देते हैं। DBT पर क्लिक करें। ये हमें पेज के DBT विवरण पेज पर ले जाता है। फॉरगो बेनिफिट्स विकल्प DBT details label के तहत दिखाई देगा। यदि लाभार्थी लाभों को छोड़ने का निर्णय लेता है तो टीयू स्टाफ या डीटीओ को फॉरगो बेनिफिट्स को हाँ के रूप में चिन्हित करना होगा। यदि कोई लाभार्थी लाभों को छोड़ देता है तो एक सहमति पत्र की आवश्यकता होती है। किसी भी नए एपिसोड के लिए फॉरगो बेनिफिट्स की डिफ़ॉल्ट वैल्यू नहीं होगा, चाहे पिछले एपिसोड की स्थिति कुछ भी हो। बैंक विवरण ऐड करने के लिए एडिट आइकन पर क्लिक करें। बैंक का चयन करने के लिए क्लिक करें। आप IFSC code का उपयोग करके या बैंक की ब्रांच के नाम द्वारा बैंक को खोज सकते हैं। आइए IFSC code द्वारा खोज करते हैं। बैंक का IFSC code दर्ज करें। सर्च पर क्लिक करें। सर्च रिजल्ट पर क्लिक करें। हम एडिट बैंक डिटेल्स स्क्रीन पर वापस आ जाएंगे। बैंक खाता संख्या दर्ज करें। सेव डिटेल्स पर क्लिक करें। इस प्रकार दर्ज किए गए बैंक विवरण रोगी के DBT विवरण में सेव हो जाते हैं। इसी के साथ निक्षय मोबाइल ऐप में DBT विवरण को देखने, ऐड करने पर वीडियो पूरी होती है।